Hey guys welcome to my YouTube channel technical MKR. Friends अगर आपका भी free fire max या free fire open नहीं हो रहा है, जब भी आप ओपन करने के लिए क्लिक करते हो तो कुछ इस तरीके का network Connection Error का यहाँ पर जो है प्रॉब्लम आता है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो फ्रेंड्स मैं आपको लाइव यहाँ पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाऊंगा। आप एक मिनट में चुटकियों में इसे आप सॉल्व कर सकते हो। तो इसके लिए आपको कुछ स्टेप फॉलो करना होगा जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो का एंड तक जरूर से देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा एयरटेल से कनेक्ट है और ये लॉग इन नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स ये जो प्रॉब्लम ये जो ज़्यादातर ये एयरटेल सिम में आ रहा है और भी कोई दूसरे चीज़ में आप वाईफाई या जियो से खेलोगे तो ये उतना प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप एयरटेल से खेलते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा ये network Connection Problem यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स ये जो नेटवर्क कनेक्शन का प्रॉब्लम है इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है free fire max login problem. तो देख सकते हो ये जो वेबसाइट आ रहा है मेरा technical MKR dot in, तो इसको आपको ओपन कर लेना है। इसमें क्लिक करोगे तो ये ओपन हो जाएगा। तो ओपन होने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है नीचे, यहाँ पर स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंस्टॉल मलेशिया वीपीएन, तो इसमें आपको क्लिक करना है। इंस्टॉल मलेशिया वीपीएन पे आप क्लिक करोगे तो ये प्ले स्टोर में लेके जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर को आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल होने के बाद इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएंगे। तो यहाँ पर वीपीएन ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक सिंगापुर के सर्वर को कनेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर से एक सिंगापुर के सर्वर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको सिंगापुर के सर्वर में बहुत सारे सर्वर मिल जाएंगे, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो। तो आपको कोई भी एक यहाँ से कनेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से एक कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर ऐड वगैरह आएगा तो इसे कट कर देना है। तो इसे कट कर देते हैं। उसके बाद टैप टू कनेक्ट पे क्लिक करना है। जैसे टैप टू कनेक्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका जो है वीपीएन वो कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद फिर से एक ऐड आएगा, तो इसे भी आपको कट कर देना है। कट करने के बाद यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक वीपीएन जो है वो कनेक्ट हो जाएगा। वीपीएन कनेक्ट होने के बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पर जो है बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको जो है free fire max को ओपन कर लेना है।
तो मैं
यहाँ पर free fire max को ओपन करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर जो है कोई भी network Connection Error आता है कि नहीं। तो देख सकते हो ये वीपीएन कनेक्ट है और यहाँ पर जो एयरटेल सिम से यहाँ पर जो मैं डाटा वो यूज कर रहा हूँ, जो कि मैंने पहले भी आपको दिखाया था कि मेरा एयरटेल से ही कनेक्ट था और यहाँ पर जो free fire max वो ओपन नहीं हो रहा था, network Connection Error आ रहा था। तो अभी देखते हैं कि network Connection Error आता है कि नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो ये लॉगिन वो सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर टैप टू बिगिन पे क्लिक करते हैं तो देखते हैं हमारा कोई भी यहाँ पर एरर वगैरह आता है कि नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी एरर नहीं आया। और मैं यहाँ पर और एक बार दिखा दूँ, यहाँ पर देख सकते हो एयरटेल मेरा जो डाटा वो एयरटेल से कनेक्ट है, कोई भी वाईफाई या जियो से कनेक्ट नहीं है। फिर भी बहुत ही आसानी से यहाँ पर जो ओपन हो गया, कोई भी यहाँ पर लोडिंग वगैरह भी नहीं आ रहा है। यहाँ पर आपको पिंग वगैरह भी बहुत सही मिलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। यहाँ पर इसी तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछना, मैं उसका सॉल्यूशन दे दूंगा आपको। तो मिलने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।